ये हैं पाकिस्तान का नमबर वन फ़र्चार्ण। पार्किंग जो हैं जो हैं तो यहां पर लोगों को वीकेंड्स पे और वीक डेज में दोनों में बहुत जादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता हैं आदा अदा घंटा उन्हें सिर्फ क्यों से निकलने में लग जाता हैं बहुत ही जादा उनको मसला है और चौके सेंटॉरस जो है सलामबाद का एक सबसे बड़ा मॉल जिसे है आप बो कह सकते हैं यहां पर जो है हर आम सारिफ भी आता है और जिसका मिलब कुछ भी कोई चोटी मोडी चीज है तमाम आउटलेट से हां मौझूद है तो यहीं पर उनकी रसाई जो असान होती है इसलिए यह सब्सक्राइब का पार्किंग का जो मसला है वो बहुत ज़्यादा पेचीदा हो गया है क्या गये दिया कानिता आप बिल्कुल सिद्रा अब जिससे हम देख सकते हैं अब सुबह इन फैक्ट में मिराना हुआ था यहां पर आदा आदा घंटा सिर्फ आपको एक लाइन जो ह यहां वेस्ट हो रहा है सिर्फ अपार्किंग के लिए चल कर माम से पूछते हैं क्या नام मिशाल खान आप यहां पे टैक्सी स्सेटारस के ढिराए होते हैं अच्छा यह बताएं के आप कितने सदे टैक्सी चला रहे हैं कितने इस सदिचैजङ था रहा हैं च्छा भीज भी जब आपके ख्याल में यह जो सीडी न ऑपरेशन किया है यह ठीक है इसके मतबादल या तो कुछ करना चाहिए था इसके मतबादल इनको कुछ नो कुछ करना चाहिए था कुई नो की डील बनानी चाहिए थी किसी भी किसम का कुछ ऐसा अल्टरनेट करना चाहिए था जिस पर मलब पब्लिक को यह प्रॉब्लम ला क्यूंकि अब यहां पे काफी सारे लोग हैं जो इनके वाची और महेंगी ग लेकिन यहां पर आते हुए जितनी तकलीफ पहली बार मुझे हम तो पहले जब आते थे इदर गाड़ी करी करके सीधा अंदर चले जाते थे हमें तकरीबन पंदस मिनट में गाड़ी करके मतलब इतना मसला नहीं होता था लेकिन आज मुझे कम असकम एक गंटा लगा है इस कॉस्ट्रमर जो आ रहे हैं इसी तरह रोडों पर गाड़ी करे कर रहे हैं तो पता हूं ये प्ले जो गाड़ी एक हम पार करते थे वह पारकिंग एरिया तो बिलकोल करो आप हूए हई लेकिन आगे मुझे पता है कि यूं काड़ों आफ हो है, कि अगर सिडिया ने कोई मसला बनाया हुआ है, अगर सिडिया बनाया हुआ है, तो कोई अल्टरनेट अपशन तो कम सकम, किस्टरमर के लिए तो होना चाहिए ना असाम लेकुम वालेकुम स्लाम के नाम है आपका दन्याल नाम है मेरा यह बताएगा यहां पर संट ओरस में आये में कुछ शॉपिंग करने के लिए यह आया था लेकिन यहां के पता चला है पार्किंग बहुत जादा इशु है जो मैं पहले एक्सपेक्ट नी कर रहा थे कि प बहुत इंकिन्विनिंट हो रहा है कि यहां शॉपिंग नी आया यह एक अच्छी जगह है ठीक है लेकिन पार्किंग के वैसे अब मसले यहां है इसी डी कुछ चाहिए कि यहां जगा प्रवाइट करें सेंटोरस को जहां पार्किंग वगारा लोग आ कर से असान असान असा किया रहा है अच्छा फाग आफ्टी गई है तरे टींट कि तरव से दो इस बारे में आप क्या कहना क्या चाहें jaką कि हें किस किस seminar का सामना करना करना है हमें डेली जरुएत में सी बहुत मुश्किलात करना करना पढ़ा है क्योंकि डेली ही फेस करना पर आप काफी वहां से आप देख सकते है काफी गाड़ेयों का हज़िम बन यह से से तो हमें पार्किंग डूड़ना पड़ता है और पार्किंग मिलती भी नहीं हमें जिस काफी स्टॉक हो जाते हैं अब अच्छा थांक्यू सो मैच सब्सक्राइब कमर्जमान कमर्जमान ये बताई का अप सेंटॉरस में आए हैं शौपिंग करने आए या जॉब करते हैं न पदलब चोटी मोटी हम लोगों कई बार तो इससे बाइग निकालने के लिए बहुत दिक्कत होती है जी तो रोजाना आ रहे होते हैं तो पहले जब आप पारकरते हैं कोई बहुत जादा जो है डिफरेंस नजर आया है लोग तो यहां बहुत ज़्यादा परिशान है कहते तो पूरा रोड और आवाम को पे जो है ना बहुत ज्यादा मुश्किलात है है और हकूमत पाकिसान को चाहिए किसका कुछ पार्किंग करना अच्छा यह जो पार्किंग किस चुरत है हाल आप देख रहे हैं जिसे कि हमारी बैक साइट पूरा एरिया खाली पड़ावा है जो के पहले सेंटार्स के पार्किंग के लिए यूज होता था अभी हाल ही में जो है वो सीडिया ने जो तजावजात किये हैं और काफे सारी जगों की पार्किंग्स खाली करवाई हैं तो अवाम को दिन मुश्किलात का सामना करना पड़ आया है आप जिसे देख सकती हैं आप पार्किंग ढूंडने के लिए और गाड़ी खड़ी करने के लिए तकरीब हमें दो दो तीन घंटे लग जाते हैं एविन हमारे बच्चे भी ना मतलब बहुत ही एक किसम से वह भी सर्वाइब कर रहे हैं तो एट लिस इन लोगों को यह चाहिए तो पहले यह ना देते ता आम तोर पर शॉपिंग से ज्यादा लैंच और डिनर वगरा होती है तो उस वज़ए से भी जब हम यहां आते हैं तो हमें बहुत ज्यादा मतलब मुश्किल होती है तो तो यहां पर आई शेरियों को बहुत जादा मुश्किलात का सामना करेश करना पड़ा है ट्रैफिक ज इस हाल है कि लोग घंटो घंटो जो हैं पार्किंग रिए स्टाक रहते हैं बहुत ही मुश्किल से जहना निकलने का इनको चांस मिल रहा है आई काड़ी वाले नेजहर कोई यहांँ बहुत जादा परिशान है काणीधा आप ने लोगों से बात की लोग क्या कहते हैं बिलक से भी वहां से भी हर तरफ से ट्राफिक जो है वो बहुत जादा है और काफी बड़ा एरिया जो के हमारी लेफ साइट पर जो पार्किंग के लिए पहले यूज होता था वो खाली पड़ा हुआ है अवाम बहुत जादा तंग है क्योंकि अवाम का कहना ये है कि हम आते आदे के काम के लिए हैं गंटे के काम के लिए हैं और सिर्फ पारकिंग ढूने के लिए हैं सेंटारस के अंदर तक जाने के लिए हमें दो दो घंटे लग जाते हैं जो के जहनी तनाव का भी शिकार कबाइस बनता है और सेकंड ली आपका टाइम का जया भी काफी जादा इसमें ह पार्टिंग लिए कोई मुनासिब उन्होंने तज्वीज हल नहीं किया क्योंकि स्तावबद सेंचॉरस जो है वो काफी बड़ा मॉल है और देखा जाए तो यहां पर मोस्ली हड लोगों को जो है यहां पर जंट्री को जो है सबसे करीब तर जो है वो सेंचॉरस ही पड़ता ह तो सीडिय को चाहिए कि कुछ मुनासिब हल इसके लिए तज्वीज करें कोई ऐसी राए निकालनी चाहिए जिससे दोनों जो है वो परिशान ना हो ना इंतिजामिया परिशान हो ना ही यहां पर आएवे लोग परिशान हो इसी के साथ मैं सिद्र सत्य और कानितर इंतियास पब्लीक अपीनियन से जाते हिजादत, अल्ला हाफेज